जय हिंद दोस्तों, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं, बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं। एक भर्ती वैकेंसी का जो है अपडेट देने जा रहा हूं दोस्तों, और ये अगर बात करें तो ये ऐसी भर्ती है जो रेगुलर आती नहीं है, लेकिन जब भी आती है जो है यहाँ पे इसका इंतज़ार रहता है। बात करें झारखंड में नया वैकेंसी अपडेट आई हुई है झारखंड के फॉरेस्ट विभाग में। जी हाँ दोस्तों, फॉरेस्ट विभाग की तरफ से जो है भर्ती निकाली गई है और इस भर्ती की खास बात यह है कि जितने भी मेल और फीमेल कैंडिडेट हैं इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तमाम चीज़ों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्वालिफिकेशन क्या है, किन किन पोस्ट पर जो है भर्तियां हैं, कितने नंबर ऑफ पोस्ट है, आवेदन कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, इन सभी तमाम बातों को जो है इस वीडियो में जानेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। और इस जो है अपडेट का, इस वैकेंसी का अगर आप जो है पीडीएफ पाना चाहते हैं, यानी इसको जो है आप नोटिफिकेशन को खुद अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक होगा, उसमें जो है जुड़ के Telegram में आप इस पीडीएफ को अवेल कर सकते हैं। तो ज़रूर Telegram के साथ जुड़ जाइएगा। सबसे पहले देख लें, यहाँ पे अगर देखें तो Jharkhand forest department vacancy detail 2024, post name senior research fellow, senior project assistants भी इसको कहा जाता है। इसमें तीन पोस्ट पर यह भर्ती आई हुई है। साथ ही साथ जो है जूनियर प्रोजेक्ट फेलो में प्रोजेक्ट असिस्टेंट के पद पर जो है यहाँ पे टू पोस्ट रखी गई है। वहीं प्रोजेक्ट असिस्टेंट यानी फील्ड असिस्टेंट के लिए दो पोस्ट रखी गई है। इसका क्वालिफिकेशन मैं भी आपको बताऊंगा कि क्या क्वालिफिकेशन है इन सारे पोस्ट का। उसके साथ साथ फील्ड वर्कर पर जो है दो पोस्ट निकाली गई है। और बात करें टोटल तो यहाँ पे नौ पोस्ट की ये भर्ती है। ये एज क्राइटेरिया आपकी कुछ इस प्रकार रहेगी। आपका मिनिमम एज जो है एटीन ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर्स होना चाहिए। ये आपका अगर देखेंगे थर्टी फाइव ईयर्स रखा गया है तो for senior research fellow post के लिए रखा गया है। इसके बाद अगर अधिकतम आयु सीमा की बात करें for junior project fellow post पर तो अट्ठाईस ईयर्स रखा गया है। वहीं जो है ट्वेंटी एट ईयर्स रखा गया है प्रोजेक्ट असिस्टेंट पोस्ट पर। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो थर्टी ईयर्स रखा गया है फील्ड वर्कर पोस्ट पर। एज में छूट का जो है प्रावधान भी है, यानी एज रिलैक्सेशन भी आपको मिलेगा। जैसे कि एज पर जो कंडीशन है रिलैक्सेशन का, जैसे S T S C O B C को जो है यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलता है। एस टी एस सी को फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और वहीं बात करें ओबीसी को तो ओबीसी को थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो क्वालिफिकेशन पोस्ट वाइज कुछ इस तरह मांगी गई है। सीनियर रिसर्च फेलो पोस्ट के लिए जो है फ़र्स्ट क्लास एमएससी इन जो है फॉरेस्ट्री या फिर botany, agriculture, statistics, remote sensing and geographical information system, wild life science या जूलॉजी। इन पोस्ट पर जो है अगर आपने मतलब ये क्वालिफिकेशन आपके पास एमएससी में है तो आपने इन सब्जेक्ट पर एमएससी की हुई है तो आप इसकी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। साथ ही साथ those with three years bachelor's degree and two years master's degree must have U C G C S I C S I R I C L और I C F R E NET भी होना चाहिए। ये अभी अगर अगर है तो पर भी आप एलिजिबल होंगे। इसके बाद जूनियर प्रोजेक्ट फेलो पोस्ट की बात करें तो इसके लिए क्वालिफिकेशन एमएससी इन जो है forestry, botany, agriculture, statistics, remote sensing और and the geographical information system जिसको जीआईएस बोलते हैं, वाइल्ड लाइफ साइंस और जूलॉजी, इन पे अगर किया हुआ है तो इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे। फिर अगर बात करें प्रोजेक्ट असिस्टेंट की तो प्रोजेक्ट असिस्टेंट पोस्ट पर जो है एमएससी मांगी गई है और वही सेम आपका फॉरेस्ट्री, बॉटनी, बायोटेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर पर अगर बीएससी किए हैं इन सब्जेक्ट में तो आप ये प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए एलिजिबल होंगे। और ये वाला जो है आपका फील्ड वर्कर पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास मांगी गई है, यानी अगर ट्वेल्थ पास पास किए हैं या आपने डिप्लोमा कर रखा है तो पर भी आप जो है इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, मतलब इस पोस्ट में आप फिल कर पाएंगे। फॉर्म फ़ी अगर देखें तो बड़ी अपडेट ये है कि फॉर्म फ़ी किसी प्रकार का कोई चार्ज आपको पे नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए नील रखा गया है, कोई फ़ी नहीं लगेगा। एसटी एससी के लिए भी कोई फ़ी नहीं, फ़ी नहीं देना है आपको। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपका सिलेक्शन कुछ इस प्रकार से रहेगा। इंटरव्यू जो है आपको थ्रू से जो है इसका सिलेक्शन होना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ बारह दो हज़ार चौबीस मंडे, यानी आपका नाइन दिसंबर को मंडे के दिन दस बजे सुबह in office of conservator of forest estate and silviculturist block E one विभाग दोरबंदा रांची में ये आपका इंटरव्यू रखा गया है।
यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे ऑफिशियल ये वेबसाइट है, ये जो है नोटिफिकेशन है और वेबसाइट को भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आपका कुछ इस प्रकार जो है आपका यहाँ पे पूरी डिटेल बताया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी जो है डिटेल जो मैंने वहाँ पे बताया है वही बातें यहाँ पे जो बताई गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट को आप देखिए, date of the place interview nine December two thousand twenty four, वही जो है बरबंडा वन विभाग जो है रांची में जो पड़ता है, यहाँ पे आपकी इंटरव्यू रखी गई है। और इस प्रकार यहाँ पे आप देख पाएंगे डिटेल सारी चीज़ें। टर्म एंड कंडीशंस की बात करें तो जैसे कि इंटरव्यू के थ्रू ही आपका सिलेक्शन होना है। तो ये और एक सबसे बड़ी चीज़ है कि एक कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है, ये आपका परमानेंट भर्ती नहीं है, ये संविदा पर ये भर्ती आपकी की जाने वाली है। और यही चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। और आपको एप्लीकेशन देने के लिए आप जो है इस वेबसाइट का यूज़ करेंगे, अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं forest dot Jharkhand dot gov dot in पर जो है जाके आप सारी चीज़ों को वहाँ पे फॉर्म फिलिंग का काम कर सकते हैं। और इस पीडीएफ को अगर आप अवेल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी वगैरह सारा दिया हुआ है, तो आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। मैं Telegram में इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा, तो Telegram में जुड़ जाइएगा, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thanks for watching.